हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत हैं अपका इस वीडियो क्लास में falls डिसकस करेंगे SBIPO Pre के कुछ गए और यह पेपर हुआ था है 2017-2018 को जुलाई में यह पेपर हुआ था क्यों परहेगी तो जलिए देखते हैं इंक़ोस्टेंट को देखिए ये पैरा जंबल का एक कोश्चन है और इस तरह के कोश्चन्स नॉर्मली प्री एक्जाम में पूछे जाते हैं क्योंकि में इस एक्जाम में जो कोश्चन्स आते हैं तोड़े से ज़्यादा ट्रिकी और ज़्यादा लेंदी होते हैं तो इसमें आपको करना क्या है, इसमें देखिए एक पार्ट ये दिया है, यहाँ पर, जो की बोल्ड में लेखा हुआ है, आप देख सकते हैं, और बाकी के जो पार्ट हैं, उनको अनबोल्ड करके लेखा गया है, जिसको A, B, C, D, इस तरीके से लेटर के द्वारा signify उसमें क पोजिशन जो होगी, वो चेंज नहीं होगी, यह एजिटेज रहेगा, जिसको हमने 1 से इंडिकेट किया है, और जो A, B, C, D, जो हैं, उनको आपको रियरेंज करना होगा, और रियरेंज करके जो पैरा बनेगा, आपका पैरा बनेगा, वो आपका आंसर होगा, ठीक है, तो यहां से आप लगाएंगे, मतलब इसके बाद आपको क्या चाहिए, एक स्टेटमेंट चाहिए, क्योंकि चाइनीज ऑफिसेल से का मतलब है कि वे क्या कहते हैं, तो वो जो कहते हैं, वो इसके स्टेटमेंट के फॉर्म में होगा, तो इसलिए इसके आगे आपको एक देखिए the word economic लगा हुआ है जो कि एक noun है इसके आगे आपको एक statement चाहिए कि वो क्या कहते हैं ये common sense है ये common logic है ठीक है Chinese official say तो इसके बाद आप ये वाला sentence लगा सकते है economic growth has अब चुकि यहां पर has लगा हुआ है तो इसके बाद आप क्या लगाएंगे एक simple सा common sense है कि इसके बा और उसके बाद क्या आएगा A ठीक है अब C और A का इसमें A की combination है यदि C और A के दो या तीन या चार combination होते तो फिर आप पूरे sentence को पढ़ते लेकिन trick क्या है जैसे ही आपको दो letter का combination मिलता है वही आपका सही answer है लेकिन थोड़ी C उसमें surety आपको होनी चाहिए और ये surety आएगी आपको practice करके तो यहाँ पर आपका सही answer होगा C A C A B D क्योंकि C A का और कोई option नहीं है और logically ये बात prove हो गई यहाँ पर कि Chinese official say के बाद economic growth has ही आएगा has के बाद word की third form ही आएगी तो dropped ही आसकता है कुछ दूसरा word नहीं आसकता तो इसलिए इस तरीके से आपको इन questions को करना है और जब आप questions को करें तो आपको अपने answer को justify करना आना चाहिए आपको confidence होना चाहिए कि इसका answer cable यही हो सकता है और कुछ इसका answer नहीं हो सकता ठीक है और वो based होना चाहिए आपका जो answer based होना चाहिए वो logic पर based होना चाहिए तो इस तरीके से इन questions को करना है इस तरीके से इन questions को आप करते हैं तो कम से कम time में accuracy के साथ इन questions को आप कर पाएंगे और यही आपकी strategy होनी चाहिए कि कम से कम time में accuracy के साथ questions को करें ठीक है तो यह ज़ sentence का, उस particular sentence का meaning आपको पता हो, आपको simple common sense or simple logic आपको apply करना है, आप देखें कुछ और sentence हम देखते हैं यहाँ पर, यह है इसके options, I think it is a shame that, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि एक शर्मनाख चीज है, एक शर्मनाख बात है, ठीक है, वो बात क्या है, वो statement क्या है, वो इसके आगे आएगा, ठीक है, तो I think it is a shame that, यहाँ पर आप यह लगा सकते है, some foreign language teachers, क्योंकि यहाँ पर that के बाद, आप कुछ बोलेंगे, आप कुछ state करेंगे, तो जब आप कुछ बोलेंगे, तो एक sentence के form में बोलेंगे, और वो जो sentence start होगा, वो एक subject से start होगा, जिसको हम बोलते हैं doer, इसमें doer दिया हुआ है, some foreign language teachers, I think it is a shame that some foreign language teachers, अब some foreign language teachers तो एक subject हो गया, अब इसके बाद verb आपको चाहिए, तो verb किसमें हैं, देखिए, इससे हम मिला के देखते हैं, studied with a native speaker, some foreign language teachers, studied with a native speaker, college without, अब यहां से इसका कोई sense नहीं बन रहा, ठीक है, यहां से, इस sentence को, इस sentence के साथ आप जोड सकते हैं, some foreign language teachers को, इसके साथ आप जोड सकते हैं, लेकिन इसके आगे कोई sense नहीं बन रहा है, ठीक है, तो इसलिए आप इसको हम जोड के देखते हैं, some foreign language teachers, college without, यहां भी कोई sense नहीं बन रहा, क्योंकि, क्योंकि teachers के बाद, यह एक subject है, और इस subject के बाद आपको क्या चाहिए, आपको एक verb चाहिए, ठीक है, तो study दे एक verb है, लेकिन इससे कोई sense नहीं बन रहा, college जो है, वो verb नहीं है, अब इसमें यह वाला part जोड सकता है, क्योंकि word जो है, वो इसमें verb है, some foreign language teachers were able to graduate from, यहां से इसका एक sense बन रहा है, were able to graduate from, अब हम graduation जो करते हैं, वो कहां से करते हैं, college से करते हैं, एक simple सा common sense है, ठीक है, तो इसके बाद some foreign language teachers, जो है, उसके बाद आएगा, यानि A के बाद आएगा D, और D के बाद आएगा C, A के बाद आएगा D, D के बाद आएगा C, ADC का एक combination इसमें बनेगा, और ADC का जो combination वो capable एक ही है, और इसका answer होगा second, ठीक है, इस तरीके से इन questions को आपको करना है, और जाज़ा प्रैक्टिस करनी है, test series के थूरू, जितनी अच्छी आप practice करेंगे, उतना अच्छा आप कमान कर सकते हैं, अब देखे, एक ये question है, और इसके questions को हम पढ़ते हैं, गीता इसे spiritual philosophy, ठीक है, address to all, देखे, यहाँ पर गीता इसे spiritual philosophy, गीता जो है, वो एक spiritual philosophy है, and it is address to all, मतलब, गीता में जो जो कुछ लिखा हुआ है, वो एक व्यक्ति के लिए नहीं लिखा हुआ है, वो पूरे संसार के जितने भी व्यक्ति हैं, जितनी भी मानब जाती हैं, उन सभी के, उसमें address किया गया है, और यह बस सही है, ठीक है, तो इसलिए first के साथ, यानि ये जो first है इसके साथ ये जो combination है, address to all, ये सही है, अब चूकि यहाँ पर एक sentence, यहाँ तक एक sentence बन गया, अब यहाँ पर के लिखा है end, यानि यहाँ से एक दूसरा sentence जोड़ा जा रहा है, तो ये जो combination बन रहा है, ये logical combination है, and we know that there are all kinds of people, हमें पता है कि there are, के सभी तरह के लोग होते है हैं इस दुनिया में, there are all kinds of people, each kind differing quite significantly from the other, ये माद बहुकर सही है, कि 10 तरह के लोग हैं, 50 तरह के लोग हैं, तो 50 तरह के लोगों की शकल सूरत, उनका mind, उनका सोचने का तरीका, उनके psychology, वो सब कुछ, दूसरे विक्ति से पूरी तरीके से अलग होती है, ठीक है, तो इस प इसका जो आंसर होगा, वो होगा, no arrangement required, ये हम SBIPO के 77-2018 के real questions कर रहे हैं, और ये most recent pattern है, क्योंकि 77-2018 का मतलब है, कि most recent, इससे recent कुछ नहीं हो सकता, तो इसका मतलब ये है, कि ये जो pattern है, ये current trend है, ये current pattern है, तीक है, इस तरह का pattern को आपको सीखना है, और जैसे pre-exam होता है, उ 7 या 8 या maximum 10 questions passage के रहते हैं, बाकी सारे questions इसी तरीके के होते हैं, और इस तरह के questions को आप आसानी से solve कर सकते हैं, और इसमें 20-22 number, 30 में से 20-22 number आप आसानी से ला सकते हैं, यदि आप अच्छी practice करते हैं, और 20-22 number का मतलब है कि cut-off से 4 गुना जादा, cut-off से 4 गुना जादा, आप sectional और overall cut-off आप आसानी से निकाल सकते हैं, यदि आप सही steady follow करें, सही steady ये है कि आपको passage को सबसे बाद में करना है, पहले इस तरह के questions करना है, और passage को करना भी है, तो उसकी vocabulary जो part है, वो करना है सबसे पहले, उसके बाद आपको question part पर जाना है, यदि time आपको allow करता है तो, अब हम देखते हैं, देखें ये filler के question है, और ये भी इसमें affair, function, omission, ये options दिये हैं, statements और discretion, तो इसको पढ़ते हैं, they would like local authorities to be given, इसको थोड़ा से analyze करते हैं, they would like, वे लोग ऐसा चाहेंगे, they would like, मतलब वे लोग ऐसा चाहेंगे, वे लोग क्या चाहेंगे, कि local authorities to be given, मतलब local authority, अब देखें, यहाँ पर देखें, to be given क्या है, to be given जो होता है, वो passive voice construction होता है, passive voice construction का मतलब है, कि इसमें जो subject होगा, वो receiver होगा action का, local authority कोई काम नहीं करेगी, local authority के ऊपर कोई काम होगा, ठीक है, तो इस sentence का मतलब क्या निकला, अगर ऐसा हम apply करें तो इसको, they would like, वे लोग चाहेंगे कि local authorities to be given, मतलब local authority को ज़्यादा responsibility दी जाए, local authorities to be given greater, greater क्या दी जा सकती है, local authority को हम क्या दे सकते हैं, क्या हम affairs दे सकते हैं, नहीं, affairs का कोई sense ही नहीं, क्या हम functions दे सकते हैं, नहीं, हम उनको responsibility दे सकते हैं, ठीक है, omission नहीं, statement नहीं, मतलब इन चारों WORDS का कोई sense नहीं निकल रहा है, इन चारों ही WORDS का कोई sense नहीं बन रहा है, और ये जो मैं sense की बात करता हूँ, कि मैं जैसे कह रहा हूँ कि इन चारों ही words का कोई sense नहीं बन रहा तो ये चीज आपको आती है reading से जब आप reading करते हैं हिंदू newspaper की और economic time newspaper की तो ये जो sense आपके अंदर create होता है कि कहां किस sentence में कौन सा word fit हो सकता है ये आपको आता है reading, reading से इसलिए जितने भी आपने faculty members देखे होंगे, जो YouTube पर पढ़ाते हैं या कहीं पर भी पढ़ाते हैं वो ये चीज सजेस्ट करते हैं कि you should read as much as possible ठीक है, ज्यादा स्यादा आप reading करें और ज्यादा स्यादा उसका sense निकालने ही कोशिस करें words को combine करने की कोशिस करें कि किस word के साथ कौन सा word जाता है तो यहाँ पर आखरी का जो word बचा वो word बचा discretion discretion क्या होता है discussion यह होता है कि discussion का मतलब होता है freedom to take decisions ठीक है तो यहाँ पर वे लोग चाहते हैं they would like वे लोग चाहते हैं कि local authorities को जादा दिया जाए जादा क्या दिया जाए जादा उनको freedom दी जाए ताकि वो जादा better और जादा सही decision ले सके ठीक है to be given greater discretion as to as to मतलब इसके regarding as to का मतलब होता है इस चीच के regarding किस चीच के regarding इस चीच के regarding ठीक है how the money is spent पैसा कैसे खर्च किया जाता है उनके पास जो budget है उस budget को वो किस तरीके से खर्च करते हैं इसके regarding उनको जादा discussion दिया जाए जादा power of judgment उनको दिया जाए ठीक है तो यहां से आपका जो sense बन रहा है वो पूरे तरीके से सही बन रहा है और इसमें जो answer होगा वो होगा आपका 5 I hope you understand this question चलिए इसके आगे हम देखते हैं ये है question number 5 और ये हैं इसके options आप देख सकते हैं पांच options दिये हैं इसमें In a 10 billion year old galaxy there should have been ample ample world को हम किस के साथ normally जोडते हैं ample supply, ample advocacy, ample surveillance, ample opportunity ample negligence ample को हम दो words के साथ normally जोडते हैं ample opportunity और ample supply क्योंकि ample का अर्थ होता है परियाप्त तो कहीं पर भी आप news पर में देखेंगे किसी magazine में देखेंगे तो आपको ample जो word है opportunity के साथ supply के साथ normally मिलेगा ample space भी हम मूलते हैं ample space तो यहाँ पर मैंने common sense एपलाई किया कि in words के साथ ample word जाता है अब इन दो words में से कौनसा word आ सकता है यह थूड़ा सा पढ़ना पढ़ेगा in a 10 billion year old galaxy there should have been ample opportunity लगा के देखते हैं opportunity for at least one species to escape देखें यहाँ पर opportunity ही आएगा क्योंकि escape जो word है आप escape तभी कर सकते हैं जब आपको कोई opportunity मिलेगी कहीं से भी किसी भी जगह से यदि आप escape करते हैं ठीक है वहाँ से बचके निकलते हैं तो वो होगी एक opportunity वो supply नहीं हो सकती वो opportunity होगी एक मौका होगा आपके लिए ठीक है तो without reading the complete sentence I can say that this is the right answer opportunity यहाँ पर इसका सही answer होगा इसको थोला सा पूरा पढ़ते हैं for at least one species to escape its own mass and to spread across the stars filling every niche इसका मतलब यह है कि जो 10 billion year old galaxy है उसमें से कम से कम एक species को तो यह opportunity होगी कि वो अपने मैस से बाहर निकले और stars के बीच में चला जाए थोड़ा सा टेक्निकल यह सेंटेंस है लेकिन यहीं सेंस देखें तो इसका अपोस्टूटी इसका सही आंसर यहाँ पर होगा नेक्स कोर्शन देखते हैं हम और यह हैं इसके ऑप्सिंस इदा सेम अमाउंट आफ टाइम इट वो टेक मी टू करेक्ट ऑल दा इन यूर रिपोर्ट आई कुड राइट अब बैटर रिपोर्ट माई सेल्फ इसी एमाउंट में इसी इसी टाइम में में अच्छी रिपोर् और करेक्ट कर सकता हूं करेक्ट इन यूर रिपोर्ट करेक्ट हम किसीज को करते हैं क्या हम करेक्ट प्रॉब्लम्स को करते हैं नहीं क्या हम करेक्ट एकुरेसी को करते हैं नहीं क्या हम करेक्ट ऑप्स्टेकल्स को करते हैं नहीं क्योंकि ऑप्स्टेकल्स का अर्थ होता है अब रोध या बादा हैं और dispute को correct करते हैं नहीं हम हमेशा mistake को correct करते हैं ठीक है तो हमने यहाँ पर देखा एक keyword की correct और correct हम करते हैं mistake को तो यहाँ पर answer होगा आपका first आगे दिखते है question number seven I have recently used the service of his agency to book a cruise in the Mediterranean Mediterranean में जो cruise होता है जो ship होता है उससे जब हम जाते हैं तो वह सारी चीज़ें आती हैं वह सारी चीज़ें आती हैं आपकी travel में जैसे आपने सुनाओगा तो यह suitable नहीं रहेगा deportation किसी को बहार निकालना देश जब बहार निकालते हैं किसी वेक्ति को तो उसको हम बोलते हैं deportation transfer mover यह नहीं आएगी transfer agency mover agency नहीं होती वो travel agency होती है जो cruise पर आपको भीशती है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर आपका जो सही answer होगा वो होगा आपका travel चलिए आगे question देखते हैं a true of the resources involved in sport would include the unpaid labor services आपको केवले keyword पकड़ना होता है देखिए यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं यहाँ पर हम बोलाए unpaid labor services अब labor services दो तरह की की हो सकती है unpaid और paid इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं इसका मतलब हम resources का क्या कर रहे है resources का estimation कर रहे हैं जब हम unpaid और paid के बारे हैं बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम resources को measure कर रहे हैं उसको estimate कर रहे हैं कि कौन से resources paid हैं कौन से unpaid हैं ठीक है उनको हम measure कर रहे हैं तो यहाँ पर एक simple सा यदि आप logic apply करें तो estimation will be the right answer here तो यहाँ पर यह कुछ question है phrase replacement के और इसको देखते हैं बोथ ayurvedic and herbal products चुकि दो इसमें subject हैं एक ayurvedic हो गया और एक herbal product हो गया तो इसका मतलब यहाँ पर जो verb आएगी वो कैसी आएगी plural आएगी गेंड सही है वी 3 है तो सही है ठीक है तो हैप का जो option है वो इसमें एक ही है answer होगा second यह real questions है ठीक है आगे हम देखते हैं question number 9 हो गया question number 10 देखते हैं question number 10 यह इसके options है यहाँ पर तू के बाद verb की first form आपको चाहिए ठीक है have वर्व की first form है head नहीं है head तो third form है पिसलिए head नहीं आएगा यहाँ पर verb की first form होती है have और जब have लगाएंगे तो third form आ जाएगी यहाँ पर third form पहले से लगी हुई है यहां पर आंसर होगा आपका third He said to have defrauded many people of lakhs of rupees till date मतलब वह इस बात से दुखी है कि उसने अब तक मतलब हजारों लोगों को लाखों रोपे का फ्रोड किया है घोटा ला किया है इस बात से वो दुखी है ठीक है तो इसका आंसर होगा third next sentence देखते है ring network technology requires many wiring and it is not feasible for connection to many notes इसमें हम option देखते हैं क्या options है देखे ring network technology जो है इसमें हम basically बात किसकी कर रहे हैं हम इसमें fact की बात कर रहे हैं कि ring network technology ऐसा कर सकती है या इसके यह requirement होते हैं तो यहां पर हम fact की बात कर रहे हैं fact और universal truth जो होते हैं वो present simple tense में आते हैं अब ring network technology जो है यह singular है तो यहां पर आपको S चाहिए ठीक है लेकिन wiring जो है यह countable नहीं है इसलिए many यहां पर नहीं आएगा इसका मतलब यहां पर आपको इसको replace करने की जरूवत है अब आपको क्या करना है S वाला ऐसा require देखना है जिसमें S लगा हो ठीक है तो इसमें S नहीं लगा तो यह हट गया इसमें S नहीं लगा यह हट गया इसमें S नहीं लगा यह हट गया आंसर आ गया 4 ठीक है तो और requires के साथ देखिए इसमें lot of wiring आप कह सकते हैं लेकिन मैनी वाइरिंग नहीं कह सकते, तो उसे साब से भी ये sentence आपका सही हो गया, और require में as लगा हुआ है, तो ये भी सही हो गया, हम यह required क्यों नहीं बोलेंगे, required इसलिए नहीं बोलेंगे, क्योंकि past incident की हम बात नहीं कर रहे हैं, यहां हम एक fact को बता रहे हैं, यहां हम ए simple tense की जो verb होगी, उसमें हम as लगाएंगे, और as वाला जो sentence है, वो एक ही है, इसलिए इसका sure-sure जो answer होगा, वो होगा forth, तो इस तरीके से इन questions को किया जाता है, कोच student क्या करते हैं, कि थोड़ा सा उनको सही लगा तो वो तुक्का मार देते हैं, यहां guess work करते हैं, तो guess work 100% sure हैं, तभी answers को tick करना है, और पूरे logic, दो या तीन parameters पर आपका answer सही होना चाहिए, grammatically भी वो सही होना चाहिए, और logically भी सही होना चाहिए, यदि इन दो parameters पर आपका answer सही लग रहा है, तो फिर आप उस answer को आप लगा सकते हैं, तो यह app की approach होनी चाहिए, ठीक, इस approach से करत सकता है, आप आसानी से इतना achieve कर सकते हैं, और 30 मैं से pre में 18, 20 नमबर आपके आ जाते हैं, तो आपका नाकेबल sectional, बलकि overall cut-off भी हस्ते हस्ते निकल सकता है, ठीक है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, और जो चीज़े मैंने बताई हैं, जो common sense approach, जो logical approach मैंने बताई है इनको आपको apply करना है, और exam में सफलता अपनी सुनिश्यत करनी है, तो इसी के साथ इस video class को मैं खत्म करता हूँ, और अब मैं आप से भी लूँगा next video class में, till then bye and have an awesome day, thank you.